हे यावरियों वेलकम बैक तो नदर वीडियो तो गैस वीडियों बात करें कि आप किस तरह से वाइट मुस्टैचे और वाइट बीर्ड इस तरह के ड्रोग कर सकते हैं इसमें आप इंडेंटिंग टेक्निक और वाइट जेल पर दोनों का यूज कर सकते हैं और कफ एच्छे स सबस्क्राइकर बना रहेयर देख लेना उससे किसी खाली टूल क तो पर से च्षेडिंग करेंगे तो इसके अपर ने हैं और हम को इस सब्सक्राइब कर रहा हैं और हम को इस सों यूज करते हैं पर हायलाइट करने के लिए hairs को draw करने के लिए mustache को draw करने के लिए white white इस तरह से जब हम इसको blend करते हैं तो यह light हो जाता है इसके अंदर भी graphite या charcoal जो भी आप यूज करें उसके अंदर चला जाता है कफी अच्छी से opt हो पाएगा क्यूंकि paper के उपर कफी अच्छी से opt हो पाता है ब다 grape white या charcoal के उपर इतना अच्छी से नहीं हो पाता है अगर ऊपर से यूज करो इयसा 1977 अगर आप यूज करते हो तो नहीं हो पाता है क्यूंकि ग्रेफाइट के चाया कोल के पाटिकल है वो pen की जो ball होता है उसमें भूच जाते हैं और फिर अच्छे से आपने उपाता है बट paper की ऊपर तो काफ़ अच्छे से चल पाता है मैं आपको brightness कम करके दिखा दूँँ brightness कम करके दिखा रहूंग안 आपको इसमें देखो paper के उपर चल रहा है अगर अपको दिख रहा हो तो paper के उपर काफ़े अच्छे से चल रहा है but graphite चालगोड के उपर से अच्छे से नहीं चल पाता है या फिर किसी भी इस तरह से mechanical pencil का यूज करना है तो उसमें depth आजाएगी और यह जो depth आई है तो आपको यह white white से दिखेंगे hair blend करने पर यह और ज्यादा light होजाता है तो इसके उपर से आप gel pen का use कर सकते हैं gel pen का use करके आप अपने according जितने भी आपको white hair soft करने है white mustaches draw करने हैं काफी अच्छे से कर सकते हैं indenting technique के उपर से इस drawing में मैंने इसी method का use किया था सबसे पहले तो मैंने इसमें इसी mechanical pencil का use करके indenting कर लिए जो भी आप white हलके हलके दिख रहे हैं आपको उसके बाद मैंने उपर से इसमें graphite का use करके shading के जो भी आप white देख रहे हैं मैंने इसमें बिल्कुल भी अभी तक white gel पर ने या फिर किसी और white pencil का बिल्कुल भी यूज नहीं किया है only indenting की है जो भी आपको दिख रहे है white white अभी मैं थोड़ी hair के direction में इसमें strokes लगा रहा हूँ फोर भी pencil से जो कि आप देख सकते हैं lightly mustache में काफी white white hair थे तो उनको opt करने के लिए मैंने फिर इसमें indenting के उपर से जैसे कि मैंने आपका भी बताया उसी method का मैंने इसमें use किया और काफी अच्छे से gel pen ग्रेफाइट के उपर से opt हो पाया usually नहीं हो पाता है आप ट्रैकर के देखना ग्रेफाइट के उपर से white gel pen opt नहीं हो पाता है अगर आप light shading करोगे जादा dark करोगे तब तो हो जाता है बिल्कुल जादा dark में बट light में नहीं हो पाता इस तरह से white hair से अगर आपको draw करने हो बट आप indenting technique पहले use करो उसके उपर से जो भी आप आप इस तरह से opt करोगे तो काफी अच्छे से आप white hair को draw कर पाऊगे मैंने first time इस technique का use इसी drawing में गया जो कि आपने देखा आपने और किसी drawing में नहीं देखा हुआ तो मैं खुद experiment कर रहा था कि indenting के उपर से अगर मैं gel pen का use करूँ तो काफी अच्छे से opt हो पाया तो मुझे लगा इस पर एक particular वीडियो बनाने चाहिए आपको बताना चाहिए क I hope आपको समझ में आ गया होगा जो भी मैंने आपको सुन्धानी गोशिश किया अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर ले ना अगर यह जरूर कर देखा जो कि मैंने इस ट्रॉइंग में यूज किया था और काफी अच्छे से जैसे कि आपने देखा वाइट जैल पैन का यूज करके इंडेंटिंग टेकनिक का यूज करके वाइट बियर्ड और वाइट मुस्टैचे आप ड्रो कर सकते हैं और यूज करना पड़ेगा उसको ब्लैंड करना पड़ेगा तो यह आपको देखना पड़ेगा उसके हिसाप से आपको फोटोग्राफ में इस ऑब्ज़ करना आना चाहिए ऐसा नहीं कि आपने इंडेंटिंग टेकनिक का यूज के जिस तरह से मैं आपको दिखा है उसी तरह स किसी अपड़ेगाइब्स इस पड़ेटे करने पड़ेगे टेकनिक्स में आपको बता दिए बाकि आपको एक्स्पेरिमेंट करने हैं इस वीडियो में इतना ही आई होप यूड़ा को पसंद आए होगी पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरो कर देना और चैनल में तो च